मानुभाओं आज के इस ओपरेशनल डेमोंस्टेशन में आप भारतिय नौसेना की भारत वर्ष की इसी विजय शक्ति की कुछ जलकियां देखेंगे सेना की प्रासंगिक्ता युद्य और शांती दोनों परिद्रिश्चों में है आज भारतिय नौसेना की पश्च्मी नौसेना कमान अपने युद्ध कोशल उभरती नई तकनीक तथा राष्ट की रक्षा सुरक्षा के कई आयामों को प्रदर्शित करेंगे अब आप आप प्रदर्शित करेंगे तटी रक्षा के लिए समर्पित मंच के दोनों तरफ से आ रही दो दो ISV को देख सकते हैं इन जहाजों में ऑप्टिकल डे औन नाइट सर्विलेंस सिस्टम और लाइट मशीन गन लगी हुई हैं नौसेना की हाई वैल्यू एसेट की सुरक्षा के साथ ये समुद्र तटों प्रतिष्ठानों एवं बंदरगाहों की सुरक्षा के लिए ततपर रहती हैं पचीस मीटर लंबी ये बोट चोहतर किलो मेटर प्रति घंटे की रफतार से चल रही हैं इन आइस्वीज का नेत्रत कर रहे हैं लेफ्न कमांडर मोहित शर्मा अपार्ट रॉम लेफ्न पेट्रोलिंग इन आपर इस्वीज आपर रोल्स प्रोटेक्शन देवीज और सज्जनों अरथाद युद्धिकालीन अवतरन एक तरीका है जिससे हमारे स्पेशल फोर्सेस के जवान दुश्मन के इलाके में प्रिवेश करते हैं इस प्रक्रिया में स्पेशल फोर्सेस के जवान या मरीन कमांडोस 24,000 फीट तक की उचाई से वायुयान द्वारा अवतरित किये जा सकते हैं अश्ट्र सस्थ्रों से सज्जित ये जवान पैराशूट की मदद से अपने लक्ष पर सठीक उतरते हैं या प्रक्रिया दुश्मन के उन इलाकों में अपनाई जाती है जहां जमीन से प्रवेश कर पाना कठिन हो अथवा समुद्र में जहां रबड की नौका भी उतारी जा सकती हो जिसे किसी वी दुश्मन, पाइरेट या ड्रग माफिया को पकडा जा सके Ladies and gentlemen, look up into the sky As we can see, a team of marine commandos of the Indian Navy have jumped from the ALH helicopter from a height of 8000 feet and will be landing shortly When naval forces are deployed for a mission, we sometimes need our elite special force, the Marine Commando or Marcos to go in behind enemy lines One of the many ways in which we do this is through something called Combat Free Fall Combat Free Fall is one of the most lethal modes of insertion of special forces into the enemy area by air utilizing highly maneuverable parachutes The special forces personnel get airdropped from a height of about 24,000 feet with a combat load and land with accuracy onto a given target Combat Free Fall can be carried out from helicopters like Mi-17, Sea King and ALH as well as fixed-wing aircraft like C-130, AN-32 and Dornia This daring method is used against heavily guarded enemy areas where land penetration is impossible or at sea where our brave marine commandos jump along with an air droppable inflatable boats to neutralize adversaries' marine elements i.e. इस समय भारती अनोसेना के मरीन कमांडोज देश में बने एडवांस लाइट हेलिकॉप्टर से आठ हजार फीट की उचाई से कूद कर हवा में लहरा रहे हैं ये थोड़ी देर में मंच के सामने अवतरन करेंगे आकाश मार्ग से देवदूतों की तरह आ रहे इन बहादुर मरीन कमांडोज को हमारी तालियों की गलगलार चुनाई पड़नी चाहिए शूर अमी सरदार अमहला काय कुनाची भीती देव देश अन्धर्मा पाई प्राण घेतल हाती असेच देशा साथी दररोज आपले प्राण हाता घेनारे आमचे धार सी मरीन कमांडो मंजे मार्कोस यांचे चित थरारक कॉमबाट फ्री फॉल चे प्रदर्शन आता अपला समोर होता है सरवाने कृपया आकाशा कडे लक्षधे वावे देवी और सजनो अलेकोप्टर की कमांड कर रहे थे कमांडर्स भारती नौसेना का मोटो है जिसका अर्थ है हे वरुन देव हम पर कृपा द्रिष्टी बनाई रखिए बी अस्पिशियस और तो अस देवी और सजनो जैसा कि आप देख रहे हैं कुछी देर में हमारे पहले कमांडो धरती पर उतरने वाले हैं लेडिस और जेंडमन अ बिग रांड अप्लाउस तो अ फर्स मरीन कमांडो हो बी लैंडिंग शॉटली इतनी रिस्टिट जगह में इतनी प्रिसेशन के साथ लाइन कर रहे हमारे इन मरीन कमांडो के लिए आपकी तालियां रुकनी नहीं चाहिए दोस्तों झाहिए झाहिए झाहिए